सभी को नमस्कार। आज की इस भागा दौड़ की ज़िंदगी में खाना कब खाना है, कब पानी पीना है, कुछ समय ही नहीं, ना तो आदमी को मालूम, किसी भी घर के अंदर दादी नानी के नुस्खे नहीं, इसलिए सब भूल चुके हैं। क्या खाना चाहिए कुछ भी मालूम नहीं। freeze के अंदर चीज़ें पड़ी है, पुरानी हो रही है, उसका सेवन किया जा रहा है। freeze के अंदर रखी वस्तुएं इतनी ज़बरदस्त घातक और नुकसानदेह हैं, आप परी सोच भी नहीं सकते, परिकल्पना से परे। इसके बारे में मैंने एक पहले वीडियो बता रखा है, उसमें आप देख लीजिएगा freeze सेहत के लिए कितना ज़बरदस्त नुकसानदेह है। आज की भागादौड़ की ज़िंदगी में आप, आपके बच्चे, सब व्यक्ति कहीं अधिकतर मजबूरी से fast food खा रहे हैं, कहीं बासी भोजन कर रहे हैं, कहीं कुछ भी खा रहे हैं, कुछ भी पेट में ठूस रहे हैं, कुछ भी मालूम नहीं कि किससे कुछ है, होने वाला है या नहीं, केवल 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 जिंदा रहने के लिए कुछ भी खाया जा रहा है। इन सबसे होने वाले दुष्प्रभाव को रोकने के लिए मैं आज आपको इतना बेहतरीन जानकारी देने वाला हूं। मैं आपको ऐसी जानकारी दे रहा हूं कि ये आप पांच वस्तुएं आप घर में रख लीजिए, आपके freeze का पूरा जो विष है, आपके freeze का जो होने वाला दुष्प्रभाव है, आपके जो बासी भोजन का दुष्प्रभाव है, आपका जो fast food का, नूडल्स का, कुछ भी अगर किसी प्रकार का नुकसान खाने में पीने में हो रहा है, उसको रोकने की क्षमता रखता है ये पांच चमत्कारी क्षारीय वस्तुएं। इनको आप अपना लीजिए दैनिक दिनचर्या में, या दैनिक दिनचर्या में न भी अपना पाते हो तो आप सप्ताह में दो बार, महीने में चार बार, पांच बार आप इसका सेवन करवा दीजिए पूरे परिवार को। मैं आपको इतना विश्वास दिलाता हूं कि आपके परिवार में कोई भी व्यक्ति बीमार नहीं हो सकता, इतना बेहतरीन है ये क्षारीय पदार्थ। सैकड़ों प्रकार की बीमारियां आज की साइंस बता रही है, उनको Ayurveda ने तीन भागों में विभक्त कर तीन प्रकार की बीमारी बताया है, वात, पित्त और कफ। इन तीनों के असंतुलन के कारण बीमारी की उत्पत्ति होती है। तीनों का संतुलन बराबर चाहिए, वात, पित्त और कफ का संतुलन बॉडी के अंदर बराबर चाहिए, मतलब चाहिए। इसमें जैसे ही रदोबदल होता है तो आप मान के चलिए कोई न कोई बीमारी आपके शरीर में प्रविष्ट कर चुकी है। मैं जो अभी आपको ये क्षारीय पदार्थ बड़े चमत्कारी बता रहा हूं, ये वात, पित्त और कफ तीनों का संतुलन बनाने में इसकी दुनिया के अंदर कोई छानी नहीं है। इतने बेहतरीन है ये सारी वस्तुएं। इन सारी वस्तुओं का घर में रखने से जब आपके हैबिचुअल में हो जाओगे, आपकी आदत में पड़ जाएगा, तो आपको मैं इतना विश्वास दिलाता हूं, आपके परिवार में किसी को कभी भी किसी भी बीमारी से लेकर ऑपरेशन की नौबत नहीं आएगी। क्यों? तो उसको घर में ही ये सारी वस्तु जड़ मूल से नष्ट कर देगी। हकीकत में freeze से जो ठंड बन जाती है खाने वाली वस्तु, खाद्य वस्तुओं में जो ठंडक आ जाती है, और उस ठंडी वस्तु को आप सेवन करने से आपकी सारी नसों में सिकुड़न पैदा हो जाती है।
ये बहुत ज़बरदस्त नुकसान पहुंचाती है। लेकिन ये सारी वस्तु का इलाज कर लीजिए, ये आपकी न तो आपके किसी नसों में सूजन होने देगी और न ही दूसरी विकृतियां पैदा होने देगी। एक गिलास पानी के अंदर एक चम्मच बिलोया हुआ गाय का देसी घी है, गुनगुना कर उस पानी में डाल दीजिए और पी जाइए। खाने के बाद कभी भी पी सकते हैं आप। आप ये छः सात दिन सेवन कर लीजिए, आपके शरीर में चमत्कार पैदा होगा, क्योंकि आपके शरीर में freeze के कारण जो बीमारियां घुस चुकी है वो बाहर निकल जाएगी। जो आप fast food खा रहे हो वो सारे जो अंदर शरीर के अंदर टॉक्सिन्स भरे पड़े हैं वो सारे निकल जाएंगे। सारी आपकी जो तली जली वस्तुएं हैं जो पेट में गंदगी के रूप में भरी पड़ी है वो सारी निकल जाएगी। आप करके देख लीजिए। साथ ही इस देसी घी को जो बिलोया हुआ है गाय का, वो लेके आप दवाई के रूप में रख दीजिए, पूरे परिवार के लिए इसको काम में लीजिए। आप इसका चमत्कार देखिए, इसके रिजल्ट देखिए, इसके परिणाम देखिए, आप खुद अचंभे में पड़ेंगे। जब तो देसी घी की इतनी महत्ता है, आप जानते हो। इसी देसी घी को दो दो बूंद दोनों नाकों में टपका दीजिए पूरी परिवार वालों के लिए। और इसके जो फायदे हैं वो मैंने ये वीडियो में बहुत बेहतरीन तरीके से बता रखा है। कैसे नाक में बूंदे टपकानी है वो भी मैंने उस वीडियो में बहुत बेहतरीन तरीके से बता रखा है। वो आप मेरा वीडियो देख लीजिए और इसका सदुपयोग कर लीजिए। ये आयोडीन वाला नमक बंद कर दीजिए, इसकी जगह आप सेंधा नमक सेवन करिए। आपके परिवार को क्यों बीमारियों में झोंक रहे हो इस आयोडीन वाले नमक से? बंद करवा दीजिए स्थायी रूप से। हरा धनिया की पत्तियां ले लीजिए और उसका रस निकाल दीजिए और 10-20 ग्राम 30 ग्राम जितनी आपकी इच्छा है इस रस को पीजिए सुबह सुबह डोरा मिश्री मिलाकर। अगर शुगर पेशेंट है तो इसको डायरेक्ट पी लीजिए, कोई आपत्ति नहीं है। ये अगर आप पीते हो तो आपके शरीर में इतना ज़बरदस्त परिवर्तन आएगा, सारी बीमारियां जड़ मूल से नष्ट होना जाएगी। दुनिया भर के इसके फायदे हैं, फायदे गिनाने जाएंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। इस हरी धनिया की पत्तियों में तो वो क्षमता है, इसका 30 ग्राम रस निकालकर आप थायराइड पेशेंट को कुछ दिन पिला लीजिए, जड़ मूल से थायराइड को ख़त्म कर देगा, ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इतना बेहतरीन रिजल्ट है इसका। आजकल हार श्रृंगार का पौधा घर में रखने की, लगाने की कई जगह प्रचलन चल पड़ा है, ये बहुत ही बढ़िया बात है। हार श्रृंगार का जो पौधा है उसकी 4 से 5 पत्तियां ले लीजिए, उसको बढ़िया बेहतरीन धो धोवा के बढ़िया ज़बरदस्त महीन कूट कुटा के एकदम पेस्ट बनाकर डायरेक्ट भी आप ले सकते हो, अन्यथा आप छान कर एक गिलास पानी पीना शुरू कर दीजिए।
अगर इन पांचों चीज़ों का आप मैंने बताई जो ध्यान देते हो, परिवार के प्रति इसका उपयोग करते हो, तो आप मान के चलिए बीमारी सौ कोस दूर से आपके घर को देखेगी, नज़दीक आने की हिम्मत नहीं करेगी। इतना बेहतरीन है, ये करके देख लीजिए। मैं ऐसे कई लोगों को, वैद्यों को जानता हूँ, संतों को जानता हूँ जो ये नुस्खे देते हैं और उससे लाभ होने के बाद में रोगी आकर इनकी इतनी महिमा प्रशंसा करते हैं कि आपने हमारे को नवजीवन दे दिया, इतने बेहतरीन है ये, करके देख लीजिए। ऐसी चमत्कारी क्षारीय जो वस्तुएं हैं इसका सेवन आपने सीखा, आपको ये जानकारी बहुत बढ़िया लगी। मेरे इस चैनल को आप सब्सक्राइब करोगे, BEL icon को प्रेस करोगे और आप दूसरों का भला चाहते हैं, इसलिए मुझे पक्का विश्वास है कि आप इसको शेयर करोगे ही करोगे, क्योंकि आप मेरा वीडियो पूरा देखने लग गए हैं। एक लाइक मेरे लिए।